बिहार में सीट बंटवारे को लेकर केंद्रीय मंत्री और आर एल एस पी अध्यक्ष उपेंद्र कुशवाहा नाराज हैं। बी जे पी अध्यक्ष अमित शाह से उनकी मुलाकात नहीं हुई है। इसको लेकर अमित शाह ने कहा है कि वो चुनाव प्रचार में व्यस्त थे, इसलिए उनसे मुलाकात नहीं हो पाई। साथ ही उन्होंने कहा है कि उपेंद्र कुशवाहा थोड़े नाराज भी हैं, थोड़े मतभेद भी हैं, जिन्हें हम दूर कर लेंगे। बागपत जिले के बड़ौत पुलिस को एक बड़ी सफलता हाथ लगी है। बड़ौत पुलिस ने ईंट भट्टे के पास से दो बदमाशों को गिरफ्तार किया है। पुलिस ने इनके पास से भारी मात्रा में असलाह बरामद किए हैं। वहीं पकड़े गए बदमाशों का एक साथी फरार हो गया है, जिसकी तलाश में पुलिस जुटी है। बागपत में लोकसभा से बी जे पी सांसद और केंद्रीय मंत्री डॉक्टर सतपाल सिंह के विरोध में गांव के लोगों ने पंचायत का आयोजन किया। लोगों ने मंत्री पर विधानसभाओं में ही विकास कार्यों करने का आरोप लगाया है। साथ ही गांव वालों ने पार्टी से इन्हें दोबारा टिकट नहीं देने की मांग की है। बुलंदशहर शिकारपुर पहासू ब्लॉक के गांव सरौली में ग्राम प्रधान और विभागीय अधिकारियों की मिलीभगत के चलते शौचालय में धांधली का मामला सामने आया है। दरअसल ग्राम प्रधान अधिकारियों के साथ मिलकर शौचालयों के निर्माण में घटिया सामग्री का इस्तेमाल कर रहा है। वहीं गांव में जगह जगह गंदगी देखी जा रही है। छत्तीसगढ़ में दूसरे और अंतिम चरण के लिए उन्नीस जिलों की सीट बहत्तर सीटों पर मतदान जारी है। वहीं मतदान प्रक्रिया शुरू होने से पहले ही प्रदेश के अलग अलग क्षेत्र में से ई वी एम मशीन में तकनीकी खराबी सामने आ रही है, जिसमें कवर्धा की दो सौ छत्तीस नंबर पोलिंग बूथ की भी मशीन में खराबी की बात सामने आई है और सी एम रमन सिंह को भी इसी बूथ पर वोट डालना है। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ सीतापुर को बड़ी सौगात दे सकते हैं। अतिरिक्त ऊर्जा स्रोत विभाग के अंतर्गत सीतापुर में पंद्रह सौ पचास करोड़ रुपए लागत के ग्रीन ब्लू उत्पादन प्लांट की स्थापना का प्रस्ताव है। मुख्यमंत्री की अध्यक्षता में होने वाली कैबिनेट की बैठक में जैव ऊर्जा उद्यम प्रोत्साहन कार्यक्रम के अंतर्गत इस प्रोजेक्ट को सुविधाएं देने को मंजूरी दिए जाने की संभावना है। नोएडा में कैश लूटकर भाग रहे बदमाश की पुलिस से मुठभेड़ हो गई। मुठभेड़ में एक बदमाश को गोली लगने से घायल हो गया है। घायल बदमाश को पुलिस ने इलाज के लिए अस्पताल में भर्ती करा दिया है। मौके से पुलिस ने एक कार, एक देसी पिस्टल, कुछ कारतूस बरामद किए हैं। रायबरेली के जिला एवं स्तर न्यायालय में गवाही देने आई एक महिला पर ससुराल वालों ने कोर्ट के अंदर ही आंखों में केमिकल डाल दिया। कोर्ट में इस हरकत के बाद हड़कंप मच गया। वहीं वकीलों ने महिला को इलाज के लिए अस्पताल में भर्ती कराया है। साथ ही पुलिस जांच में जुट गई है।
केंद्र सरकार ने अपने मंत्री अल्फांसो कनंथनम को काम सौंपा है कि वो केरल की लेफ्ट फ्रंट सरकार पर सबरीमाला में आने वाले श्रद्धालुओं को बेहतर आधारभूत सुविधाएं मुहैया कराने का दबाव बनाए। वहीं अल्फांस ने कहा है कि इस धार्मिक पर्यटन स्थल के विकास के लिए केंद्र सरकार ने सौ करोड़ रुपए का फंड जारी कर चुका है, इसीलिए मैं यहां निरीक्षण करने आया हूं। महाराष्ट्र के वार्धा जिले में स्थित आयुध डिपो के पास विस्फोट में तीन मजदूरों सहित छह लोगों की मौत हो गई है। रक्षा विभाग में एक अधिकारी ने बताया कि आयुध को वाहनों से उतारने के दौरान ये विस्फोट हुआ है। उन्होंने बताया कि मरने वालों में एक व्यक्ति आयुध फैक्ट्री का कर्मचारी है, जबकि अन्य तीन मजदूर हैं।